तो वही इसराइल की सेना ने शुकरवार को राफा शहर के उत्तरी हिस्से में विस्थापत फिलस्तीनियों के लिए बनाए गए शिविरों पर हमला किया जिसमें कम से कम 25 लोगों की मौत हो गई और 50 अनिक घायल हो गई गाजा के स्वास्त मंत्राले और आपात कालीन करमचारियों नेया जानकारी दी है राफा में सिविल डिफेंस फॉस्ट रिस्पॉंड के प्रवक्ता एहमद रादवान के अनुसार प्रत्यक्ष दर्शियों ने बचाफ कर्मियों को तटी छेत्रों में दो स्थानों पर गोला आपारी के बारे में बताया इन हमलों में कम से कम 25 लोगों की मौत हो गई और 50 अन्य बुरी तर ऐसे घाल हो गई